रिक्त स्थानों में सही मात्राएं लगाकर वाक्यों को पूर्ण कीजिए। इस तरीके का क्वेश्चन बच्चों हाफ ईयरली में आता है, स्लिप टेस्ट, सरप्राइज टेस्ट ऐसे टाइप का होता है, तो उनको पता होना चाहिए कहाँ पे कौन सा मात्रा लगाना है। वो कैसे पता करेंगे? पहले तो पढ़ना सीखना चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद शब्द से वाक्य बनाना आना चाहिए। हमारे जो जितने भी वीडियो में डाल रही हूँ उसमें आपको मिल जाएगा। अभी मैं री की मात्रा तक पहुँच चुकी हूँ, तो आप बच्चों को दिखाइए, ठीक है। उसके बाद अभी आज का वीडियो देखते हैं। क्या लिखा है? कबूतर सफ़ेद रंग का होता है। तो बच्चों को मालूम है ये कबूतर नहीं हो सकता, ये कबूतर, कबूतर मतलब ये कबू ऊंचा उच्चारण होता है तो कबूतर। दध सेहत के लिए अच्छा होता है। दध नहीं हो सकता तो क्या हो सकता है? दूध। कैसे उच्चारण करते हैं? दूध। तो ये भी होगा बड़ी ऊ की मात्रा। कमल का फल पानी में खिलता है। कमल फल है क्या? नहीं है, तो कमल फूल है, फूल, तो ये होगा बड़ी ऊ की मात्रा। तरबूज बहुत मीठा होता है। तरबूज, तरबूज बहुत मीठा होता है। सरज पर्व दिशा में निकलता है। तो सरज पर्व तो नहीं अच्छा सुनाई देता ना, तो सूरज पूर्व दिशा में निकलता है। भाल जंगल में रहता है, और यहाँ पे जंगल में रहता है मतलब वो जानवर होना चाहिए, तो ये क्या है? भालू। भालू जंगल में रहता है। जादूगर जादू का खेल दिखाता है। जादूगर होता है क्या? नहीं ना, तो फिर ये जादूगर, जादूगर जादू का खेल दिखाता है। गाजर मली का सलाद बनता है। गाजर के साथ मली क्या होता है? मूली, मूली। आल एक तरह की सब्जी है, सबको पसंद है, जो कि आल नहीं है। आलू एक तरह की सब्जी है। फलों में खुशब होती है। फलों में खुशब होता है क्या? नहीं ना, तो फिर किसमें होता है? फूलों में खुशबू होती है। समझ में आया? तो बच्चों को ऐसे करके आप, आप बार-बार घर में उनको प्रैक्टिस करवाइए। उच्चारण सही रहेगा तो मात्रा भी वो लोग सही देंगे।